असलाम अलेकूम, कैसे हो आप सब लोग आज देखिए, हम कद्दू की खीर बना रहे हैं, इसमें से आदा कद्दू लेना है, इतना लेना है, 3 लीटर दूध है, मिल्क मेठ है, 5 किलो चामल है बासमाती, 100 गिरम साबुदा ना है, इसको भीगा ली एक घंटा होरा, चामल को भ आदा किलो शिकर है, काचू थोड़े से ली हो, बादम ली हो, पिस्ता, 100 गिरम फिका खोवा है, देखिए, इस टोप में में पानी इसलिए थोड़ा से ली कि दूध लगता नहीं बल्के, देखिए, ती लीटर दूध में एक ग्लास पानी दाल है, कद्दू की इस तरह का चिल लेना है, देखिए, इस तरह कस लेना है, कद्दू को, देखिए, इसमें दाल दी हो में है, कद्दू, एक इलास पानी दाल के इसको गला लेना है, देखिए, दो मिनिट गलना है, कद्दू, रख दाली हो में इसको, देखिए, कद्दू गल गया है, इसको निकाल दी ह मचंदी में इप साब्णा गला ओरियो में इसमें इतना पाई डालना और के लिए नहींिट चाहिए कि बारिक नेफिसना है देखिए आदा किलो शेकर है इसको दाल देना है दूद में तब दाल देना है इसमें की सेवे चावल इसको दालते हुए मिलाना है इस मिलाते रहेना है चामल पस्कार फ Lets पढ़ जाते साबुदना हो गया है इस इसको भी डाल देना है इसमें ऐसी μα उखांगा करना है आथे गयंटे तक इसको इस तरह मिलाते है चौसेगी है इसको दालना थोड़ा से इसके साथ में इसको भी पकने देना है चौसेगी देखे कदू गल्लावा ही था मेरा कदू इसको अभी दालना हुने जादा पकाना नहीं रहता इसको दस मीट बस हो गया क्योंकि कदू जादा गल्ला में चाहिए खीर पीने के टाम पर टेस्ट आता अपने गूँ देखे मिल्क मेर दालना भें जालना है यह कि दाल इस सिलना इसारा धद रालते है कि इसकिया है गी、 थेल धालै कि जडरत नहीं है।ब इसमें मिक्स रहता और वाक अपना थीस्पर और यह सेकीषिजमाली हमें धी por aêsटी मैं करीद हिसमें दाली धें हमें घीष गई की का क्षुछ के दालना के इसको है कि इस तरह खोल फोलके दालना है था इससे भी फोटेस्ट आता है लूए कि प्रीक मीट ओड़ने के बाद और एक 5 मीट रखना है इसको देखिए किर बन चुकी है माशाळा बोर टेस्ट बनी है देखिए ध्राइफूर डालेना है प्लाइट देखिए खीर बन चुकी है इसको ठंडा फ्यान की निचे ठंडा करने के बाद फिरीज में रखना है थंडी जितनी ठंडी रहे उपनी देश्ट है और यह रिसीपी Allah Hafiz